दोस्तों, तीसरे दिन Rishabh Pant, चेतेश्वर Pujara और वाशिंगटन Sunder ने करी खतरनाक बल्लेबाजी, इंग्लैंड के गेंदबाजों के उड़ाए होश, लेकिन विराट Kohli की गलती पड़ी भारी। स्वागत है दोस्तों आप सभी का फिर से हमारे YouTube channel Cricket DekhoJi में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि भारत और इंग्लैंड के बीच पहला टेस्ट मुकाबला खेला जा रहा है, जिसमें दोस्तों तीसरे दिन का खेल आज खेला गया। जी हाँ दोस्तों, तीसरे दिन Rishabh Pant, चेतेश्वर Pujara ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए सभी को हैरान कर दिया है। साथ ही में यहां पर विराट Kohli की एक ऐसी गलती है जिसकी वजह से टीम इंडिया पहले टेस्ट मुकाबले में मुसीबत में फंस चुकी है। दोस्तों, पूरे विस्तार से आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी टीम इंडिया को सपोर्ट करते हो, चाहते हो कि पहला टेस्ट मुकाबला टीम इंडिया जीते, तो इस वीडियो को दिल से लाइक जरूर करें। दोस्तों, आज की इस वीडियो का लाइक टारगेट मात्र एक हज़ार लाइक का है, तो दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और दोस्तों इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले टेस्ट मैच में इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था और इसके जवाब में इंग्लैंड की टीम ने पहले इनिंग्स में भारतीय गेंदबाजों की जमकर धुलाई की। जो रूट ने ऐतिहासिक बल्लेबाजी करते हुए दोहरा शतक लगाया, तो वहीं पर बेन स्टोक्स और डोमिनिक सिबली ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी का प्रदर्शन दिखाया। दोस्तों, इंग्लैंड की टीम ने एक विशाल स्कोर बनाया है। जी हां दोस्तों, इंग्लैंड की टीम को ऑल आउट करने में भारतीय टीम के गेंदबाजों को तीसरे दिन सफलता मिली, जहां दूसरे दिन के खेल में इंग्लैंड की टीम ने आठ विकेट गंवाकर पांच सौ पचपन रन बना लिए थे। वहीं दोस्तों, तीसरे दिन के खेल में इंग्लैंड की टीम ने एक बार फिर से बल्लेबाजी करना शुरू की, लेकिन दोस्तों तीसरे दिन के खेल का शुरुआती सत्र भारतीय गेंदबाजों के नाम रहा। तीसरे दिन के खेल में डोमिनिक बेस चौंतीस रन बनाकर जसप्रीत बुमराह की गेंद पर एलबीडब्ल्यू आउट हो गए और इसी के साथ पांच सौ सड़सठ रनों के स्कोर पर इंग्लैंड की टीम का नौवां विकेट गिरा। इसके बाद Rishabh Pant ने एक बार फिर खराब विकेट कीपिंग और स्टंपिंग का चांस मिस कर दिया। जी हां दोस्तों, लेकिन अब इंग्लैंड की टीम का ऑल आउट होने का समय आ चुका था। रविचंद्रन अश्विन ने शानदार गेंदबाजी करते हुए एंडरसन को अपनी फिरकी गेंदबाजी के दम पर क्लीन बोल्ड कर दिया। इसी के साथ इंग्लैंड की टीम ने एक सौ नब्बे ओवर का सामना करते हुए पहली इनिंग्स में पांच सौ अठहत्तर रन बनाए हैं। दोस्तों, अब भारतीय टीम को अपनी पहली इनिंग्स में कुछ इसी तरह का कमाल करना था। जी हां, टीम इंडिया की पहली इनिंग्स की शुरुआत हुई। दोस्तों, भारतीय टीम की तरफ से Rohit शर्मा और Shubman Gill ओपनिंग बल्लेबाजी के रूप में मैदान पर उतरे। इन दोनों खिलाड़ियों से भारतीय टीम को एक बड़ी साझेदारी की उम्मीद थी, लेकिन चौथे ही ओवर में भारतीय टीम का पहला विकेट गिरा। जी हां दोस्तों, जोफ्रा आर्चर की गेंद पर Rohit शर्मा ने विकेटकीपर के हाथों में अपना कैच थमा दिया और मात्र छह रन बनाकर Rohit शर्मा पवेलियन लौट गए।
दोस्तों, भारतीय टीम का पहला विकेट मात्र 19 रन के स्कोर पर गिरा। अब दोस्तों, मैदान पर चेतेश्वर Pujara भारतीय टीम की लड़खड़ाती पारी को संभालने के लिए आए, लेकिन अब दूसरे दसवें ओवर में भारतीय टीम का दूसरा विकेट गिरा। यह विकेट भी जोफ्रा आर्चर ने ही हासिल किया। युवा बल्लेबाज Shubman Gill मात्र उनतीस रन बनाकर अपना विकेट गंवा बैठे। भारतीय टीम के दोनों ओपनर बल्लेबाज पवेलियन लौट चुके थे। टीम इंडिया ने दो विकेट गंवाकर 10 ओवर में मात्र 45 रन बनाए थे। अब दोस्तों, भारतीय टीम के डूबते नैया को बचाने के लिए चेतेश्वर Pujara और विराट Kohli की जोड़ी मैदान पर खड़ी थी, जहां चेतेश्वर Pujara एक तरफ शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन विराट Kohli इंग्लैंड के गेंदबाजों के सामने जूझते हुए नजर आए थे। दोनों खिलाड़ियों के बीच मात्र 27 रनों की साझेदारी हुई थी, तभी विराट Kohli डोमिनिक बेस की गेंद पर अपना कैच थमा बैठे और दोस्तों 11 रन के स्कोर पर पवेलियन लौट गए। दोस्तों, इसी के साथ भारतीय टीम के तीसरे विकेट का पतन हुआ। विराट Kohli के बाद अजिंक्य रहाणे अगले दो ही ओवर के बाद डोमिनिक बेस की गेंद पर मात्र एक रन बनाकर पवेलियन लौट गए। तिहत्तर रन के स्कोर पर भारतीय टीम अपने चार अहम विकेट गंवा चुकी थी। लेकिन दोस्तों, इसके बाद चेतेश्वर Pujara और Rishabh Pant ने मिलकर भारतीय टीम के पारी को संभाला। Rishabh Pant ने आते ही चौकियों और छक्कों की बरसात करना शुरू कर दी। वहीं अब चेतेश्वर Pujara भी अपने अर्धशतक के करीब पहुंच चुके थे। दोनों खिलाड़ियों ने मिलकर भारतीय टीम के पारी को 100 रन के पार पहुंचा दिया। दोनों खिलाड़ियों ने अपनी अर्धशतकीय साझेदारी भी पूरी कर ली। इसके बाद चौका लगाते हुए चेतेश्वर Pujara ने अर्धशतक पूरा किया और इसी ओवर में शानदार चौका लगाते हुए Rishabh Pant ने स्वयं की अर्धशतक भी पूरा कर लिया। दोस्तों, मात्र इकतालीस गेंद का सामना करते हुए Rishabh Pant ने अपनी अर्धशतकीय पारी खेली। दोस्तों, इसके बाद टी ब्रेक हुआ और तब तक भारतीय टीम मजबूत स्थिति में जाती हुई दिख रही थी। चार विकेट के नुकसान पर भारतीय टीम ने एक सौ चौवन रन बना लिए थे। वहीं Rishabh Pant और चेतेश्वर Pujara के बीच शतकीय साझेदारी भी पूरी होने वाली थी। दोस्तों, Rishabh Pant अलग ही रंग में नजर आ रहे थे। अपने अर्धशतक के दौरान Rishabh Pant ने चार चौके और चार गगनचुंबी छक्के भी लगाए। दोस्तों, इसी के साथ चेतेश्वर Pujara और Rishabh Pant की शतकीय साझेदारी पूरी हो गई, लेकिन इसके बाद यह साझेदारी टूट गई और भारतीय टीम का पांचवा विकेट गिरा। दोस्तों, चेतेश्वर Pujara डोमिनिक बेस की गेंद पर तिहत्तर रन बनाकर पवेलियन लौट गए। Rishabh Pant का साथ देने के लिए मैदान पर अब वाशिंगटन सुंदर आए। चेतेश्वर Pujara के आउट होने के बाद दूसरी तरफ Rishabh Pant खड़े रहे थे और तूफानी बल्लेबाजी करने लगे थे। अब दोस्तों, Rishabh Pant अपने शतक की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन इक्यानवे रन बनाकर डोमिनिक बेस की गेंद पर Rishabh Pant अपना विकेट गंवा बैठे। इसी के साथ भारतीय टीम का छठा विकेट गिरा। दोस्तों, Rishabh Pant ने पिछले तीन टेस्ट पारियों में लगातार इस तरह शतक बनाने से चूक गए हैं। इसके बाद दोस्तों वाशिंगटन सुंदर और रविचंद्रन अश्विन ने मिलकर भारतीय टीम के पारी को संभाला। दोस्तों, जहां रविचंद्रन अश्विन क्षेत्र रक्षण करते हुए दिख रहे थे, तो वहीं वाशिंगटन सुंदर अच्छा प्रदर्शन करते हुए रन बना रहे थे। दोस्तों, वाशिंगटन सुंदर और रविचंद्रन अश्विन ने मिलकर भारतीय टीम को ढाई सौ रनों के पार पहुंचाया। इसी के साथ तीसरे दिन का खेल खत्म हुआ। भारतीय टीम ने चौरानवे ओवर का सामना करते हुए छह विकेट के नुकसान पर दो सौ सत्तावन रन बना लिए हैं। अब दोस्तों तीसरे दिन का खेल 8 फरवरी को सोमवार को खेला जाएगा। दोस्तों इस मैच के तीसरे दिन के खेल में एक अद्भुत नजारा देखने को मिला। जी हां दोस्तों, Rishabh Pant टेस्ट को T20 बनाते हुए चौकों और छक्कों की बरसात करने लगे थे। दोस्तों तूफानी तरीके से अपने अर्धशतक Rishabh Pant ने पूरा किया और देखते ही देखते Rishabh Pant अपने शतक के करीब पहुंच गए थे। इस दौरान Rishabh Pant ने 5 छक्के और यहां पर 9 चौके लगाए, लेकिन Rishabh Pant अपने शतक से चूक गए और दोस्तों इक्यानवे रनों पर अपना विकेट गंवा बैठा। लगातार टेस्ट के तीनों पारियों में Rishabh Pant इसी तरह से अपना विकेट गंवा बैठे हैं। जी हां, वह शतक के करीब जाते हैं और फिर आउट हो जाते हैं। Rishabh Pant को कई बार खराब प्रदर्शन की वजह से आलोचना का सामना करना पड़ता है, लेकिन इस मैच में शानदार प्रदर्शन की बदौलत Rishabh Pant ने अपने आलोचकों के मुंह पर ताला लगा दिया है। इसके अलावा दोस्तों विराट कोहली की वजह से भारतीय टीम बड़ी दुविधा में फंस गई है। जिस तरह से विराट कोहली से अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद की जा रही थी, उस तरह का प्रदर्शन विराट कोहली से देखने को नहीं मिला। दोस्तों मात्र 11 रन बनाकर विराट कोहली अपना विकेट गंवा बैठे और विराट कोहली की नाकामयाबी की वजह से भारतीय टीम की बल्लेबाजी पूरी तरह से बिगड़ गई और भारतीय टीम बुरी तरह से फंस गई है। दोस्तों जहां तीसरे दिन के खेल का रोमांच अपने चरम सीमा पर था, तो वहीं दूसरी तरफ रविचंद्रन अश्विन ने एक बड़ा रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। रविचंद्रन अश्विन ने अपने टेस्ट करियर में एक इनिंग्स में सबसे ज्यादा ओवर डालने का रिकॉर्ड बनाया। दोस्तों इसके अलावा भारतीय टीम के गेंदबाजों ने एक अनचाहा रिकॉर्ड अपने नाम किया। भारतीय गेंदबाजों ने अपनी पहली इनिंग्स में 19 नो बॉल फेंकी है। जी हां दोस्तों, अपने 10 साल के क्रिकेट इतिहास में सबसे ज्यादा नो बॉल फेंकने का रिकॉर्ड टीम इंडिया के गेंदबाजों ने बना लिया है। दोस्तों कुछ इस तरह से आज के इस दिन का लेखा जोखा है जो कि भारतीय टीम से हुआ है। दोस्तों ऐसे में आपको क्या लगता है, इसके बावजूद भी Rishabh Pant के पारी को लेकर, खासतौर पर टीम इंडिया को लेकर आपकी महत्वपूर्ण राय क्या है, उसका जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दें। दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें, इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर करें और दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर खबर पाने के लिए अभी हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर करें और दोस्तों उसके बाद घंटे वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही।